हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gunjan Guruji पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए मैथ यानी गणित के नौ अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस वीडियो में बताएंगे दोस्तों, इसीलिए आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो इस वीडियो में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, देखिए जैसे कि प्रश्न हम लोगों के सामने दिया गया है कि यदि P अनुपात 18 है और समानुपात दिया है पाँच अनुपात तीन हो तो P का मान क्या होगा, और यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया दोस्तों, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। और भी प्रश्न है, देखिए यदि A बराबर टू बी बराबर थ्री सी तो कह रहा है कि A अनुपात B अनुपात C बराबर वाट, और यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो बिल्कुल आपको सबसे शॉर्ट तरीका बताएंगे दोस्तों इस तरीके के प्रश्न सॉल्व करने का, इसलिए आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। ये सारे प्रश्न आपके प्रीवियस पेपर के हैं दोस्तों, जो बार बार अलग अलग एग्जाम में कई बार रिपीट कर चुके हैं। आगामी जो भी एग्जाम देने वाले हैं उसमें इस तरीके के प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेगा। और ये पार्ट नंबर चौंतीस है दोस्तों, जिसने पार्ट तैंतीस तक नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाके वीडियो सेक्शन में देख लीजिए, क्योंकि सारे पार्ट मोस्ट रिपीटेड प्रश्न के हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं बारी बारी से सारे क्वेश्चन को कि पहला क्वेश्चन क्या करा और कैसे करेंगे इस तरीके के प्रश्न को। इनमें से आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, चाहे वो SSC, bank, railway, CGL, LP technician, MTS, CHSL, CPO, SSC GD, CISF, UKPSC, DSSB, CTET, IBSSC, stenographer, DRDO, यदि आप किसी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस, दरोगा, navy, Agniveer, GD, bank PO clerk, group D, NTPC, RPF, army, SSB, ITBP, CRPF, या आप किसी और भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, चाहे वो बिहार सचिवालय, Bihar police, UPSI, Delhi head constable, Rajasthan police, Haryana SSC, patwari, LIC AO, SSC MTS, हवलदार, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो सभी एग्जाम के लिए दोस्तों, जितने भी सरकारी एग्जाम है सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आइए दोस्तों देखते हैं बारी बारी से सारे क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने दिया गया दोस्तों, पेन पेपर लेके बैठिए और सॉल्व करते हुए चलिए। क्या आप इस तरीके के प्रश्न सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है दोस्तों कि यदि हम लोगों का लिखा हुआ है कि यदि P अनुपात 18 और समानुपात पाँच अनुपात तीन है तो P का मान क्या होगा। तो देखिए बताते हैं तरीका यहाँ पर क्या होगा। अनुपात एक तरीके से क्या होता है दोस्तों, बट्टा का रूप होता है, यानी कहने का मतलब P अनुपात हम लोग जैसे लिखा है यहाँ पे कि 18 लिखा हुआ है और समानुपात दिया गया है सर हम लोगों का। देखते चलिए दोस्तों कैसे कर रहे हैं इस तरीके के प्रश्न। समानुपात लिखा है पाँच अनुपात क्या लिखा है तीन लिखा है, तो यहाँ पर अनुपात एक तरीके से बट्टा का रूप है, यानी कहने का मकसद क्या है सर आपका, तो ये देखिए यहाँ पर P और बट्टा में क्या कर देंगे दोस्तों हम लोग 18 कर देंगे, ठीक है सर। अब बराबर समानुपात का मतलब होता है, इसका मतलब होता है बराबर, तो ठीक है सर, इसका मतलब अगर बराबर है तो यहाँ पर हो जाएगा पाँच, इधर क्या हो जाएगा दोस्तों तीन हो जाएगा। तो देखिए बस इसको कटा दीजिए दोस्तों, आपका आंसर निकल जाएगा। देखिए यहाँ से कट जाएगा कि तीन छह क्या हो जाएगा सर हम लोगों का अट्ठारह हो जाएगा, तो यहाँ से क्रॉसिंग गुना ये वाला इधर हो जाएगा और ये वाला क्या हो जाएगा दोस्तों इधर हो जाएगा। तो जैसे ही क्रॉस गुना करेंगे तो पी बराबर हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों, देखिए छः और गुना में क्या हो जाएगा दोस्तों, पाँच हो जाएगा। तो ठीक है सर, छः और गुना में क्या कर देंगे दोस्तों, पाँच कर देंगे। तो जैसे ही छः गुना पाँच करेंगे तो पी बराबर हम लोगों का क्या हो जाएगा, छः पंचे तीस हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर। तो देखिए किस ऑप्शन में आपका तीस दिख रहा है दोस्तों, तो हम लोगों का ऑप्शन नंबर कहाँ पे है, ये देखिए बी में। तो ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, काफी बार इस तरीके के प्रश्न पूछा गया है, कभी पी दे देता है, कभी जेड दे देता है, कभी ए दे देता है, और ना जाने अलग अलग तरीके से प्रश्न को पूछता है। तो आपसे कभी भी इस तरीके के प्रश्न आए तो हमेशा हम लोग इसी तरीके से करेंगे और प्रश्न सॉल्व हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने दिया गया, दूसरा नंबर कैसे करेंगे, तो तरीका सबसे शॉर्ट सबसे ये देखिए जैसे दिया गया दोस्तों हम लोगों के सामने दूसरा नंबर क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करके आपको ट्राई करना, चाहे बड़ा हो छोटा हो सभी तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलेगा दोस्तों, इसलिए आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। कह रहा है कि देखिए पी और क्यू के मासिक वेतन का अनुपात दिया गया, यानी कि कौन कौन है सर, एक हम लोगों का पी है और एक हम लोगों का क्या है दोस्तों क्यू है, तो इन दोनों का अनुपात दिया गया है। तो लिख दीजिए कितना कितना अनुपात दिया है दोस्तों, चार लिखा है और हम लोगों का क्या लिखा है, अगर यहाँ पर देखा जाए कि कितना कितना अनुपात है सर, चार और हम लोगों का क्या लिखा है दोस्तों, तीन लिखा है। तो कह रहा है पी और क्यू के वर्तमान वेतन में क्रमशः दस प्रतिशत और पाँच प्रतिशत की वृद्धि कर दी जाती है, तो इसका नया अनुपात क्या होगा। देखिए कभी भी इस तरीके के प्रश्न है, वृद्धि होगा तो हम लोग कहाँ से करेंगे दोस्तों, सौ से कर देते हैं तुलना, यानी अगर कमी होगा तो सौ में ही करेंगे, वृद्धि होगा तो भी सौ में, यानी सौ प्रतिशत से ही चलेंगे। यानी देखिए तो यहाँ पे लिख देंगे चार, ठीक है सर, यहाँ पे क्या लिख देंगे हम लोग, चार लिख देंगे। और कितना वृद्धि क्या है, तो कह रहा है कि हम लोगों का कितना वृद्धि कर रहा है दोस्तों, तो कह रहा है दस प्रतिशत का वृद्धि कर रहा है। तो आप कर दीजिए, जैसे ही दस प्रतिशत कहा तो क्या करेंगे दोस्तों, एक सौ दस कर देंगे और इधर लिख देंगे प्रतिशत का प्रतिशत और यहाँ पर अनुपात लगा देंगे। उसी प्रकार से इधर तीन है तो तीन कर दीजिए, इधर कितना का वृद्धि कर रहा है दोस्तों, पाँच प्रतिशत, तो इधर क्या कर देंगे, एक सौ पाँच प्रतिशत कर देंगे। उसके बाद इसको क्या कर देंगे दोस्तों, कटा देंगे, आपका आंसर निकल जाएगा। ये देखिए सबसे पहले ई प्रतिशत से प्रतिशत कट जाएगा दोस्तों, देखते चलिए, ई प्रतिशत से प्रतिशत कट गया, ठीक है सर। उसके बाद इसको पाँच से कटा दीजिए दोस्तों, अगर हम लोग पाँच से कटाएंगे तो पाँच दूना दस और पाँच एक क्या हो जाएगा, ये इक्कीस बार में कट जाएगा, ठीक है सर। उसी प्रकार से पाँच से कटाएंगे तो यहाँ पे पाँच दूना दस और पाँच दूना क्या हो जाएगा दोस्तों, दस, यानी कि देखिए ये बाईस बार में कट जाएगा, ठीक है सर। तो बस हम लोगों का कट, कटने के बाद जो जो गुना कर दीजिए तो बाईस चूंकि इधर क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठासी हो जाएगा और अनुपात में इधर क्या हो जाएगा, इक्कीस तिया क्या हो जाएगा दोस्तों, तिरसठ हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर क्या आ जाएगा, अट्ठासी और अनुपात में तिरसठ। देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, काफी बार पूछा चुका है। बहुत सारा स्टूडेंट क्या करते हैं कि ऐसे वैसे तरीका लगाते हैं और बहुत ही पेचीदा हो जाता है और नहीं सॉल्व कर पाते हैं। बस आपको तरीका को समझना है कि पी और क्यू के मासिक वेतन का अनुपात इतना दिया है और पी क्यू के, के वर्तमान वेतन में दस प्रतिशत और पाँच प्रतिशत का क्या कर रहा है दोस्तों, वृद्धि कर रहा है तो वृद्धि करने का मतलब कि 100 में जोड़ देंगे तो 100 में जोड़ देंगे 10 प्रतिशत वृद्धि, यानी कि 100 में जोड़ेंगे तो 110 हो जाएगा। 5 प्रतिशत वृद्धि तो 100 में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 105 हो जाएगा। और अनुपात दिया गया था और इसको कटा लीजिए और गुना कर दीजिए, तो देखिए 110 कटेगा दोस्तों, प्रतिशत से प्रतिशत कट जाएगा, तो बाईस चौके इधर क्या हो जाएगा, चार गुना बाईस किए तो क्या हो जाएगा अट्ठासी। उसी प्रकार से तीन गुना इक्कीस किए तो क्या हो जाएगा दोस्तों, तिरसठ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों हम लोगों के सामने दिया गया है तीसरा नंबर क्वेश्चन, कैसे करेंगे, तरीका सबसे शॉर्ट और सबसे सरल। ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है और बहुत सारा स्टूडेंट अलग अलग तरीका यहाँ पे लगाते हैं जिससे प्रश्न क्या हो जाता है, बहुत ही पेचीदा हो जाता है और नहीं कर पाते। देखिए यहाँ पर बताते हैं रूल दोस्तों, यहाँ पर क्या होता है इस तरीके के प्रश्न देखिए जैसे लिखा है क्या ए और अनुपात में लिखा है दोस्तों टू और बी, और यहाँ पर दिया गया बराबर हम लोगों का क्या लिखा है थ्री और सी। तो आपसे क्या पूछा है दोस्तों, कह रहा है कि ए और आपको बताना है क्या हम लोगों को बी और अनुपात में क्या निकालना है दोस्तों, हम लोगों को सी निकालना है, इसका अनुपात दिया। तो ऐसे प्रश्न आप देख कर कर लेंगे दोस्तों, यदि आपको तरीका मालूम हो जाए, क्या मालूम है तो देखिए हम लोगों को जिसको निकालना है दोस्तों, जिसको निकालना है ए को निकालना है तो ए को आप क्या कर लीजिए, ढक दीजिए, यानी कि ए को निकालना है तो इसको क्या कर देते हैं दोस्तों हम लोग छोड़ देते हैं, यानी इसको ढक दीजिए। ढक देने का मतलब इसको नहीं लेना है, तो ठीक है सर, जैसे ढक देंगे तो इधर तीन दूना क्या हो जाएगा दोस्तों, ये देखिए ये तीन दूना क्या हो जाएगा छः हो जाएगा, तीन गुना दो कर देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों छः हो जाएगा। ठीक है सर। उसी प्रकार से यदि आपको बी का लेना, यानी कि यहाँ पर क्या करते हैं दोस्तों, जिसको लेना रहता है उसको हम लोग छोड़ देते हैं, यानी उस संख्या ए को लेना है तो ए का खाली छोड़ दीजिए, बाकी दो संख्या आया जैसे तो तीन दूना छः। उसी प्रकार से अब देखिए जैसे हम लोग बी को लेंगे तो बी को लेंगे तो बी को क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर ढक देंगे। जैसे ही बी को ढक देंगे तो अब ए गुना तीन तो क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर तीन हो जाएगा। और सी को लेना है तो सी को ढक देंगे तो ई दोनों संख्या हो जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, दो हो जाएगा। यानी कि इस तरीके से होता है। यानी एक बार अच्छे से आप समझ लीजिए दोस्तों, ऐसे प्रश्न करने के लिए कोई तरीका और कोई अति मशक्कत करने वाली बात नहीं है, बस आपको तरीका को समझना होता है कि यहाँ पर जिसका निकालना है अनुपात आप उसको क्या कर दीजिए, ले लीजिए। यानी कि जैसे हम लोगों का ए बी सी निकालना है ना, तो देखिए ना आप समझिए कि कैसे होगा कि ए को निकालना है तो ए को छोड़ दीजिए, बाकी दोनों संख्या को ले लीजिए, तीन दूना क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर छः हो जाएगा। ठीक है सर, यहाँ पे छः हो जाएगा। उसी प्रकार से यदि आपको बी को लेना है दोस्तों तो बी को छोड़ दीजिए, बी वाला जो जितना अनुपात है इधर कर दीजिए, तो ए आई इसको ले लेंगे, ए गुना तीन करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा। सी को लेना है दोस्तों, सी को छोड़ दीजिए, तो ए और बी, तो यहाँ एक गुना दो करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का, तो एक आ, सी को लेना है तो इधर हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों दो। हाँ देखते चलिए कैसे कर रहे हैं कि यहाँ पर इसको लिए तो सर हो गया हम लोगों का तीन दूना छः, बी को लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा तीन, और सी को लेंगे दोस्तों तो हम लोगों का क्या हो जाएगा दो हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर क्या आएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका थर्ड सही हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यदि आप नहीं समझे तो एक बार अच्छे तरीके से इस बार देख लीजिए। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए यहाँ पे तरीका बताते हैं कि कैसे करते हैं इस तरीके के प्रश्न, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो। यहाँ पर पहले देखिए ए है और अनुपात है दोस्तों हम लोगों का बी है, उसके बाद हम लोगों के सामने दिया गया अनुपात में क्या दोस्तों सी है, निकालना यही है। तो ए को निकालना है तो ए को आप ढक दीजिए, ए को क्या कर दीजिए दोस्तों छुपा दीजिए। जैसे ही छुपा देंगे तो हम लोगों का दो और गुना तीन हो जाएगा छः। उसी प्रकार से बी लेना है तो बी का सारा अनुपात अनुपात ढक दीजिए, तो इधर करेंगे दोस्तों तो हम लोगों का तीन हो जाएगा और सी को जब करेंगे तो इधर हो जाएगा दो। तो हम लोगों का अनुपात यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों छः तीन दो, ऑप्शन नंबर आपका सी क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। यहाँ पर लगा देंगे हैं दोस्तों ढक ढकिया रूल, यानी ढक कर इस तरीके के प्रश्न हम लोग निकालते हैं। तो छः और तीन और दो, ऑप्शन नंबर आपका सी क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने दिया गया है, कैसे करेंगे, यानी कि चौथा नंबर क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए जैसे दिया गया दोस्तों चौथा नंबर क्वेश्चन कैसे करेंगे, तरीका सबसे शॉर्ट और सबसे सरल। एक कक्षा में चालीस छात्रों का औसत वजन हम लोगों का क्या लिखा है दोस्तों कि पंद्रह वर्ष है, तो ठीक है, यानी कि चालीस छात्रों चालीस छात्र है तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं दोस्तों, चालीस छात्रों का औसत वजन पंद्रह है तो आप यहाँ पे लिख दीजिए चालीस और पंद्रह, ठीक है। उसी प्रकार से आगे कह रहा है कि दस नए छात्र आ गए, तो चालीस छात्र था ही और दस नया आया तो कितना हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का पचास हो जाएगा। तो ठीक है सर यहाँ पे लिख देते हैं पचास, इसमें क्या दिक्कत है। तो उसका औसत वजन कितना बढ़ जाता है, तो बढ़ जाता है सर हम लोगों का क्या, ये देखिए कह रहा है कि जीरो पॉइंट दो बढ़ जाता है। तो पहले पंद्रह था तो अभी हम लोगों का कितना हो जाएगा, पंद्रह वर्ष पहले था और जीरो पॉइंट दो बढ़ जाता है। तो यहाँ पे ऐसे कर दीजिए दोस्तों, इसमें क्या दिक्कत है, यानी कि पंद्रह प्लस क्या कर दीजिएगा दोस्तों कि पंद्रह प्लस यहाँ पे जीरो पॉइंट क्या कर दीजिएगा दोस्तों दो कर दीजिएगा, और बीच में हम लोग क्या करेंगे दोस्तों यहाँ पर माइनस लगा देंगे, बस हो जाएगा। इसमें क्या दिक्कत है, आप यहाँ पर जैसे जैसे कहा है आपको कुछ भी नहीं करना था कि सिंपल सर हम लोगों का दस छात्र आएगा तो यहाँ पे लिख दीजिए पचास, और कितना औसत वजन बढ़ रहा है तो जीरो पॉइंट कितना बढ़ जा रहा है, दो वर्ष बढ़ जा रहा है, तो यहाँ पे गुना कर दीजिएगा। तो इधर पहले था पंद्रह, अब पंद्रह में क्या करेंगे दोस्तों जीरो पॉइंट दो का वृद्धि हो रहा है, तो ठीक है सर जीरो पॉइंट दो का क्या करेंगे वृद्धि कर देंगे। तो जैसे ही जोड़ दीजिएगा और इसको लिख दीजिए दोस्तों ब्रैकेट में, यहाँ पे बीच में माइनस, बस इसको जैसे ही जोड़िएगा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका आंसर निकल चुका है पचास गुना, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा कि पचास इधर हो जाएगा दोस्तों पंद्रह पॉइंट में क्या हो जाएगा दोस्तों दो हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस का माइनस इधर गुना कर दीजिए तो पंद्रह चौके क्या हो जाएगा साठ हो जाएगा, यानी कि छः सौ हो जाएगा। और यहाँ पर जो दशमलव उड़ेगा दोस्तों देखते चलिए कैसे कर रहे हैं कि ये दशमलव जो उड़ेगा तो नीचे हम लोगों का एक जीरो आएगा, तो इस जीरो से ई जीरो क्या हो जाएगा कट जाएगा, तो इधर गुना कर दीजिए तो पाँच दूना दस करी क्या हो जाएगा दोस्तों जीरो हासिल रहा है एक, पंद्रह पचे पचहत्तर और एक क्या हो जाएगा दोस्तों छिहत्तर हो जाएगा, तो सात सौ साठ हो जाएगा। अब माइनस हम लोगों का कितना हो जाएगा दोस्तों छः सौ हो जाएगा। तो जैसे ही घटाएंगे तो हम लोगों का कितना होगा देखिए कि सर जीरो जैसे ही कट गया तो पाँच दूना दस करी जीरो हासिल रहा एक और पचास पच्चीस एक छब्बीस करी छः हासिल रहा दो, हाँ तो सात सौ साठ हो गया। तो इसको जैसे ही घटाएंगे तो हम लोगों का क्या निकल जाएगा दोस्तों, एक सौ साठ हो जाएगा। तो यानी कि यहाँ पे घटा लीजिएगा तो हम लोगों का कितना आएगा, एक सौ साठ आ जाएगा। तो क्या एक सौ साठ हुआ तो कह रहा है कि नए छात्रों की औसत आयु कितना, तो कितना नया छात्र आया था हम लोगों का, दस गो नया छात्र आया था। तो इसको दस से क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर एक लाइन करेंगे और आपका आंसर निकल जाएगा। क्या करेंगे, दस, दस से इसको भागा कर देंगे, यानी कि देखिए जैसे ही एक सौ साठ है इसमें दस से क्या करेंगे दोस्तों, भागा कर देंगे, यानी कि कटा देंगे तो आपका आंसर निकल जाएगा। तो ये देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा तो सोलह इस प्रश्न का आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बस यहाँ पर तरीका को समझना है कि एक एक हम लोगों का दिया है दोस्तों, एक कक्षा में चालीस छात्रों का औसत वजन पंद्रह है तो चालीस गुना पंद्रह कर दिए, दस नया छात्र आया तो चालीस में क्या करेंगे दोस्तों, दस जोड़ देंगे, तो इसीलिए यहाँ पर पचास, ये पचास कहाँ से लाए आप, तो चालीस छात्र और दस नया आया तो क्या हो जाएगा पचास। और कह रहा है कि और पंद्रह वर्ष में जीरो पॉइंट दो का बढ़ोतरी हो रहा है तो पंद्रह प्लस जीरो पॉइंट दो कर देंगे, तो बस यहाँ पर कटा दीजिए दोस्तों आंसर। अगर नए छात्रों का औसत, तो नया छात्र दस तो आया था इसीलिए हम लोग दस से क्या कर देंगे दोस्तों, भागा कर देंगे। तो इस तरीके से आपका आंसर क्या निकल जाएगा, सोलह निकल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों हम लोगों के सामने पांचवा नंबर क्वेश्चन देखिए, जैसे दिया गया दोस्तों हम लोगों के सामने कि एक गोले की त्रिज्या छह सेंटीमीटर है तो उसका आयतन क्या होगा, यानी कि आर का मान दिया है दोस्तों, कितना दिया हम लोगों का, छः सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो कह रहा है कि इसका आयतन, तो यहाँ पे एक बात लिखेंगे और हम लोगों का प्रश्न क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। तो गोले का क्या करेंगे दोस्तों, अभी हाल ही के एग्जाम में प्रश्न पूछा गया था गोले का आयतन, तो यहाँ पे क्या करेंगे, गोले का आयतन का सूत्र हम लोगों का क्या होता है सर, तो गोले का आयतन होता है चार बटा तीन और यहाँ पे पाई और आर और क्या दोस्तों क्यूब होता है। तो देखते चलिए कैसे करेंगे, ये देखिए तरीका काफी आसान कि चार बटे तीन का तीन हो जाएगा, ठीक है सर। और आंसर अगर आप ऑप्शन में देखा जाए तो पाई का पाई है, तो यहाँ पर कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे, पाई का हम लोग क्या कर देंगे दोस्तों, पाई ही रख देंगे। इस तरीके से क्या करेंगे, पाई को पाई ही रख देंगे और गुना, तो गुना कर देते हैं, आर लिखा है देखिए आर छः का यहाँ पे क्या कर देंगे दोस्तों, क्यूब हो जाएगा, तो छः का क्यूब हो जाएगा तो तीन बार आप क्यूब कर दीजिए, इसमें क्या दिक्कत है, तो इसमें बस एक स्टेप आप कीजिएगा आपका आंसर निकल जाएगा। ये देखिए चार बटे यहाँ पे क्या लिख देंगे दोस्तों, तीन लिख देंगे, और गुना पाई का पाई लिख देंगे, और गुना छः, और गुना क्या दोस्तों छः, और गुना क्या दोस्तों छः कर देंगे, बस आपका आंसर निकल जाएगा। आप इसको कटा दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा। ये देखिए यहाँ पे तीन से कट जाएगा दोस्तों, तीन दूना क्या हो जाएगा हम लोगों का छः, इधर से ई टू वाला कटा दीजिए, तीन दूना क्या हो जाएगा दोस्तों छः हो जाएगा, ठीक है। तो पूरा का पूरा हम लोगों का आंसर निकल जाएगा। तो ये देखिए यहाँ से ऐसे कर देते हैं, इधर से और इधर से कर देते हैं। देखिए यहाँ पे लिख देते हैं कितना हो जाएगा, तो छः चार के छत्तीस और इधर चार दूना आठ, तो छत्तीस गुना आठ करेंगे दोस्तों। अगर हम लोग देखा जाए छत्तीस गुना आठ करिएगा तो कितना हो जाएगा, अड़सठ अड़तालीस करिए आठ हासिल रहा चार, और आठ या चौबीस और चार क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठाईस हो जाएगा। तो ठीक है सर, यानी कि अट्ठाईस, तो यहाँ पर दो सौ क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठासी इस प्रश्न का आंसर आएगा, दो सौ अट्ठासी और क्या दोस्तों हम लोगों का पाई हो जाएगा। इस प्रश्न का आंसर क्या आएगा दोस्तों, दो सौ अट्ठासी पाई, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया, तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। बस तरीका को समझना है, प्रश्न को रटना नहीं है। एक गोले की त्रिज्या दिया गया था तो उसका आयतन कर रहा है, तो आयतन क्या होता है, चार बटा तीन पाई आर क्यूब, फॉर्मूला यही होता है। तो पाई के जगह पाई रखेंगे और आर का मान छः का क्यूब, तो छः को तीन बार कर देंगे, तीन दूना छः हो जाएगा, तो गुना कर दीजिए छः के छत्तीस, और छत्तीस दूना क्या हो जाएगा दोस्तों, और इधर छत्तीस दूना बहत्तर, बहत्तर गुना चार भी कीजिएगा तो यही आ जाएगा कि सर बहत्तर गुना कीजिएगा दो सौ अट्ठासी पाई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों हम लोगों के सामने दिया गया है, कैसे करेंगे, तरीका सबसे शॉर्ट और सबसे सरल, यानी कि छठा नंबर क्वेश्चन। बस आपको अंत तक बने रहना, सभी तरीके के क्वेश्चन देखने को मिले। देखिए जैसे अगला क्वेश्चन दिया गया दोस्तों हम लोगों के सामने कि किसी सम चतुर्भुज के विकर्ण 35 मीटर एवं 24 मीटर है, इसका करा कि क्षेत्रफल वर्ग मीटर में ज्ञात कीजिए। तो आपको फॉर्मूला याद रखना चाहिए, इस तरीके के प्रश्न आए तो हम लोग कैसे करेंगे। यहाँ पे देखिए हम लोग एक बात बोलेंगे कि सम, यहाँ पे क्या बोलेंगे दोस्तों कि सम चतुर्भुज का, देखिए सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल, तो यहाँ पे लिख देते हैं सर कि सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल। तो जैसे ही आप कीजिएगा दोस्तों कि सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, तो एक बटा दो गुना क्या दोस्तों विकर्णों का गुणनफल, यानी विकर्णों का गुणनफल मतलब डी वन गुना क्या होता है दोस्तों हम लोगों का डी टू होता है। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, अभी हाल ही के एग्जाम में इस तरीके के प्रश्न आए थे कि सम चतुर्भुज का दिया था, तो याद रखिएगा कि सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटे दो गुना विकर्णों का गुणनफल। तो बैठा दीजिए सर, जो जो दिया गया आप बैठा सकते हैं निसंदेह कि एक बटा दो कर देंगे और गुना का गुना कर देंगे। डी वन कितना दिया है दोस्तों पैंतीस, और डी टू हम लोगों का कितना दिया हुआ है चौबीस दिया गया है। तो ठीक है सर, इसको आप कटा दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा। तो ये देखिए दो से कट जाएगा दोस्तों, दो से कट जाएगा, बारह दूना क्या होता है चौबीस होता है, तो ई कट जाएगा, दो से बारह बार में कटा दीजिए चौबीस को, यानी कि यहाँ बारह बार में ई कट जाएगा। तो जैसे ही दो से बारह बार में कट गया तो आपका आंसर यहाँ पे निकल गया कि पैंतीस और गुना हम लोग कर देंगे दोस्तों बारह, तो हम लोगों का कितना आंसर निकल जाएगा। तो ये देखिए पाँच दूना क्या हो जाएगा दोस्तों दस, करी जीरो हासिल रहा एक, इधर हो जाएगा हम लोगों का पाँच दूना दस करी जीरो हासिल रहा एक, इधर हो जाएगा दोस्तों पाँच का पाँच और तीन दूना छः पाँच ग्यारह, एक बारह करी क्या हो जाएगा दोस्तों दो हासिल रहा हम लोगों का एक, तीन का तीन एक चार, तो क्या हो जाएगा दोस्तों चार सौ बीस इस प्रश्न का आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। आप यहाँ भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि पैंतीस गुना बारह आप निसंदेह कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। पाँच दूना दस करी जीरो हासिल रहा एक, तीन दूना छः एक सात, इधर पाँच का पाँच, इधर तीन का तीन, आप गुना कर लीजिए जीरो सात पाँच बारह करी दो हासिल रहा एक तीन एक चार, तो देखिए चार सौ बीस आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। बस तरीका को समझना है, प्रश्न को रटना नहीं है कि यहाँ पर इस तरीके के प्रश्न आए तो हम कैसे करेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपको सभी तरीके के क्वेश्चन देखने को मिलेगा दोस्तों जो बार बार एग्जाम में पूछे गए और रिपीट करते हैं आगामी एग्जाम। देखिए जैसे दिया गया दोस्तों हम लोगों के सामने कि अठारह सौ रुपया पर चार प्रतिशत की दर से साधारण ब्याज दो सौ रुपया है, हो जाएगा, यानी किस दर से। तो हम लोगों का फार्मूला क्या होता है दोस्तों साधारण ब्याज का, ये देखिए यहाँ पे छोटा सा बता देते हैं कि एस आई यानी कि एस आई सिंपल इंटरेस्ट इसी को बोलते हैं कि एस आई बराबर सूत्र क्या होता है दोस्तों हम लोगों का, तो एस आई बराबर सूत्र होता है पी गुना में आर गुना में क्या होता है दोस्तों टी, और बट्टा में क्या होता है दोस्तों हम लोगों का एक सौ होता है। बस हो गया। तो साधारण ब्याज यानी एस आई दिया हुआ है, कितना दिया हम लोगों के सामने दो सौ दिया गया है, तो आप दो सौ निसंदेह लिख सकते हैं। पी दिया गया है क्या, हाँ सर अट्ठारह सौ टका उल्लेखित चला है तो अट्ठारह सौ कर दिए। और उसके बाद चार साल के लिए, तो ठीक है सर चार दिया गया है, तो वही कर रहा है कि चार साल दिया है तो दर निकालना है तो आर का आर छोड़ देंगे और टी दिया है चार साल, और नीचे हम लोगों का फार्मूला का क्या होता है दोस्तों सौ होता है। बस इसी को आप काट पीट दीजिए, आपका आंसर निकल चुका है। लोग हवा बनाया है कि इस तरीके के प्रश्न बनाने में बहुत ही समय लगता है। ये देखिए आप निसंदेह कर सकते हैं कि सर यहाँ पर क्या करेंगे कि ई दो जीरो का दो जीरो डायरेक्ट आप यहाँ से काट दीजिए, टेंशन खत्म हो गया नीचे का, ठीक है सर। उसी प्रकार से यहाँ पर अगर चार से काट देंगे दोस्तों तो चार पंचे क्या हो जाएगा, यानी पचास चौके क्या होता है दो सौ हो जाएगा, तो ई कट जाएगा चार से, ठीक है सर। उसी प्रकार से और भी कटा दीजिए दोस्तों, दो से कटा देंगे, देखते चलिए कि हम कैसे कटा रहे हैं। दो से कटा देंगे तो ये पच्चीस बार में कट जाएगा, यानी कि दो से कटाना दोस्तों हम लोगों का क्या हो जाएगा पच्चीस, और इधर दो से कटाएंगे तो ये क्या हो जाएगा हम लोगों का नौ हो जाएगा, ठीक है सर। तो अब यहाँ पे हो गया हम लोगों का क्या कि आ, पच्चीस, यहाँ पे लिख देते हैं दोस्तों कि इधर पच्चीस अब बराबर इधर क्या कर देंगे नौ आर कर देंगे, ठीक है सर। तो नौ आर जैसे करेंगे तो इधर हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों पच्चीस, अब बट्टा में क्या हो जाएगा हम लोगों का नौ हो जाएगा, और क्या हो जाएगा दोस्तों आर हो जाएगा। तो इसी को पूर्णांक तोड़ दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा दोस्तों। जैसे ही देखेंगे कि पूर्णांक तोड़ेंगे तो हम लोगों का क्या हो जाएगा, ये देखिए नौ दूना अट्ठारह, अट्ठारह सात क्या हो जाएगा पच्चीस, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका एक क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। आप पूर्णांक में तोड़ लीजिए, जैसे ही देखिए एक स्टेप यहाँ पे कर देते हैं कि आर बराबर जैसे ही करेंगे दोस्तों पूर्णांक में तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दो पूर्णांक हम लोगों का क्या हो जाएगा कि दो पूर्णांक सात बट्टा क्या हो जाएगा दोस्तों नौ हो जाएगा। इस प्रश्न का आंसर पूर्णांक में तोड़ना है तो दो पूर्णांक सात बट्टे क्या हो जाएगा दोस्तों नौ हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर हम लोगों का क्या हो जाएगा दो पूर्णांक सात बट्टे नौ प्रतिशत। बस तरीका को समझना है, प्रश्न को रटना नहीं है कि इस तरीके के प्रश्न आए तो हम कैसे करेंगे। एस आई बराबर सूत्र पी आर टी बटे क्या कर देते हैं दोस्तों एक सौ कर देते हैं, और यहाँ पर कटा दीजिए आपका आंसर निकल जाएगा। आर पूछ रहा था तो दो पूर्णांक यानी कि सात बटे नौ प्रतिशत आपका आंसर हो गया। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए आठवां नंबर क्वेश्चन कैसे करेंगे तरीका देखिए, जैसे दिया गया दोस्तों हम लोगों के सामने आठवां नंबर क्वेश्चन, तो कैसे करेंगे तरीका देखिए करें कि एक रेलगाड़ी 45 किलोमीटर प्रति घंटा से और दूसरी गाड़ी 10 मीटर प्रति सेकंड से गतिमान है, तो दोनों रेलगाड़ियों का अनुपात क्या होगा।
तो देखिए आपको तरीका बताते हैं। एक रेलगाड़ी क्या है दोस्तों हम लोगों का 45 किलोमीटर है और दूसरा गाड़ी हम लोगों का क्या है दोस्तों एक 10 है। एक दिया गया हम लोगों का मीटर प्रति सेकेंड में, क्या दिया है दोस्तों मीटर प्रति सेकेंड में, और एक दिया हम लोगों का किलोमीटर प्रति घंटा में, और यहाँ बीच में क्या लगा देंगे अनुपात लगा देंगे। इसको करना है। तो देखिए अनुपात मतलब होता है कि दोनों बगल आपको बराबर करना होगा। तो या तो आप किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर दीजिए या मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर में चेंज कर दीजिए। तो किधरों एक साइड आप चेंज कर दीजिए दोस्तों, हम एक साइड में चेंज कर देते हैं। ये देखिए यहाँ पे कर देते हैं कि 45 किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए पाँच बट्टे क्या करते हैं दोस्तों अट्ठारह से हम लोग गुना कर देते हैं। तो ठीक है सर, अब बीच में अनुपात है तो अनुपात इधर हम लोगों का दस का क्या हो जाएगा दोस्तों दस हो जाएगा। तो इसी को आप कटा दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा। एक बगल चेंज कर दिए, ये देखिए नौ दूना क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर नौ दूना क्या हो जाएगा हम लोगों का अट्ठारह हो जाएगा, और नौ पचे क्या हो जाएगा दोस्तों पैंतालीस हो जाएगा। ये देखिए कटा दिए, नौ दूना अट्ठारह और नौ पचे क्या दोस्तों पैंतालीस। ठीक है सर, उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ भी कटने वाला है, तो ये देखिए कटा देते हैं कि इसी पाँच से दोस्तों ये देखिए पाँच दूना क्या हो जाएगा दोस्तों हम लोगों का दस हो जाएगा। पाँच दूना क्या हो जाएगा दस हो जाएगा। तो इसको कटा दिए तो इधर हो गया हम लोगों का पाँच, अब बट्टा में क्या रहा दोस्तों हम लोगों का दो रहा, और इधर अनुपात में इधर क्या रहा दो रहा, तो क्रॉसिंग गुना हो जाएगा। तो जैसे ही गुना हो जाएगा तो पाँच अनुपात क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर यहाँ पे लिख देते हैं एक लाइन में। ये देखिए पाँच अनुपात हम लोगों का क्या हो जाएगा दोस्तों चार हो जाएगा, क्योंकि ई दो जो है इसमें गुना हो जाएगा, क्रॉस गुना, यहाँ पे एक है तो इधर क्रॉस गुना कर देते हैं दोस्तों, तो पाँच अनुपात क्या हो जाएगा चार हो जाएगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए में ही तो है, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। बस आपको तरीका को समझना है, जो तरीका बता रहे हैं कि यहाँ पर रटना नहीं है कि यहाँ पर हो कैसे रहा है कि पाँच बट्टा दो का मतलब क्रॉस गुना कर देंगे तो पाँच अनुपात चार इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो दिया गया है वही क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। आप किसी भी साइड में एक साइड में आप बदल सकते हैं, दोनों बगल देखिए मीटर प्रति सेकंड है तो दोनों बगल मीटर प्रति सेकंड ही करना होगा, या आप ऐसे नहीं करना चाहते हैं तो एक तरीका और भी है। क्या तरीका है सर वो बता दीजिए। ये देखिए अगर इधर 45 किलोमीटर है तो आप 45 किलोमीटर रहने दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर किलोमीटर प्रति घंटा है तो किलोमीटर, इधर अनुपात में हम लोगों का दिया गया दोस्तों 10, हम लोगों का क्या लिखा है मीटर प्रति सेकंड। तो मीटर प्रति सेकंड को अगर किलोमीटर में चेंज करना चाहते हैं तो भी बनेगा, तो बना देते हैं। इसमें क्या लगा हुआ है कि यहाँ पे 45 का 45 ही रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, और बीच में अनुपात है तो अनुपात। ये देखिए 10 अगर मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर में चेंज करना है तो क्या करेंगे दोस्तों, या पाँच बट्टे अठारह इधर करते हैं, नहीं अट्ठारह बट्टे पाँच से आप क्या कर सकते हैं गुना कर सकते हैं, क्योंकि देखिए मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर में चेंज करना है तो क्या करेंगे दोस्तों अठारह बट्टे पाँच से गुना कर देंगे। तो ठीक है सर, यहाँ पर कटा दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा। तो ये देखिए पाँच दूना क्या हो जाएगा दोस्तों दस हो जाएगा, ऐसे भी कर सकते थे। पाँच दूना क्या हो जाएगा यहाँ से दस हो जाएगा, नौ से कटेगा तो नौ पचे क्या हो जाएगा, ये देखिए ये दोनों बगल कटेगा, किधर किधर कटेगा सर कटा देते हैं।
नौ पच्चे क्या होता है पैंतालीस होता है और नौ दूना क्या होता है अट्ठारह होता है। तो आप ऐसे भी कर सकते थे पाँच और अनुपात में क्या हो जाएगा दोस्तों चार, यानी कि किसी भी तरीके से आप बना सकते हैं। इसका आंसर पाँच अनुपात चार आएगा, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन हम लोगों के सामने नौवां नंबर, कैसे करेंगे, तरीका सबसे शॉर्ट। देखिए जैसे दिया गया दोस्तों अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा जा चुका है। इस तरीके से साइन कॉस टेन वाले दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर क्या करेंगे कि पाई का वैल्यू हम लोगों का क्या होता है, हमेशा याद रखिएगा दोस्तों कि पाई का वैल्यू हम लोग हमेशा क्या लेते हैं 180 डिग्री लेते लेते हैं। तो ठीक है सर, ये बात तो हम लोग समझ गए कि पाई की जगह क्या बैठाएंगे 180 डिग्री बैठाएंगे। जैसे जैसे कहा रहा है दोस्तों वैसे वैसे आप करते चलिए। देखिए तो यहाँ पे कर देंगे चार और उसके बाद हम लोगों का क्या लिखा है दोस्तों कॉट स्क्वायर, तो यहाँ पे कर दीजिए आप क्या कॉट स्क्वायर कर दीजिए और गुना पाई के जगह हम लोग क्या करेंगे 180 बैठा देंगे। तो जैसे ही 180 और बट्टा में क्या कर देंगे दोस्तों तीन कर देंगे, अब प्लस का प्लस, आगे लिखा हुआ है सेक लिखा है तो यहाँ पे कर दीजिए दोस्तों सेक और स्क्वायर का स्क्वायर और गुना का गुना पाई के जगह कर देंगे 180 और बट्टा में क्या कर देंगे दोस्तों 6 कर देंगे। उसी प्रकार से माइनस का माइनस लिखा है और आगे लिखा है दोस्तों हम लोगों का साइन, तो यहाँ पे कर दीजिए कि साइन स्क्वायर और उसके बाद गुना पाई के जगह 180 और बट्टा में क्या कर दीजिएगा दोस्तों चार कर दीजिएगा। ठीक है, बस इसको कटा लीजिए दोस्तों, जो जो आपका कटने वाला है उसको कटा लीजिए। ये देखिए तो यहाँ पर तीन से कटा देंगे तो तीन से कट जाएगा 160 के बार में तीन छक अठारह यानी कि 60 डिग्री ई हो जाएगा। उसी प्रकार से इसको कटाएंगे छः तिया क्या हो जाएगा दोस्तों अठारह हो जाएगा यानी कि तीस बार में कट जाएगा। यहाँ पर चार से कटा देंगे दोस्तों तो चार से जैसे ही कटाइएगा तो क्या बार में कट जाएगा तो हम लोगों का पैंतालीस बार में ई कट जाएगा। तो यहाँ पे आप पैंतालीस लिख दीजिए दोस्तों, निसंदेह आपका पैंतालीस ई कट जाएगा। देखते चलिए कैसे करें कि पाई के जगह सिंपली हम लोग क्या किए दोस्तों कि हम लोग बैठा दिए सर। अब यहाँ पर हम लोगों का निकल चुका है, देखिए तो यहाँ पे कर देंगे दोस्तों चार हाँ कॉट, तो यहाँ पे कर दीजिए कि कॉट स्क्वायर, तो कॉट स्क्वायर कर दीजिए। जैसे ही करेंगे कॉट स्क्वायर कितना डिग्री दोस्तों साठ डिग्री हो गया। ठीक है, अब प्लस का प्लस इधर हो गया हम लोगों का देखिए सेक स्क्वायर और कितना हो गया दोस्तों हम लोगों का तीस डिग्री हो चुका है। ठीक है सर, अब प्लस का ई माइनस का माइनस इधर कर देंगे साइन स्क्वायर, तो साइन स्क्वायर कर दिए और इधर क्या करेंगे दोस्तों पैंतालीस डिग्री कर देंगे। बस हो चुका है आपका प्रश्न क्या दोस्तों सॉल्व हो चुका है। देखते चलिए कैसे करते जा रहे हैं, आपको रटना नहीं है बल्कि क्या करना है दोस्तों समझना है। अब देखिए तो यहाँ पर एक लाइन करेंगे चार का चार, तो ठीक है सर यहाँ पे चार। अब देखिए कॉट हम लोगों का साठ डिग्री का मान क्या होता है दोस्तों, तो कॉट साठ का मान होता है देखिए एक बट्टा रूट तीन होता है। तो यहाँ पे कर देंगे क्या दोस्तों, ये देखिए एक अब बट्टा में क्या करेंगे दोस्तों रूट तीन कर देंगे और इसका क्या करेंगे दोस्तों स्क्वायर कर देंगे क्योंकि कॉट स्क्वायर लिखा है इस वजह से, प्लस का प्लस। उसी प्रकार से देखिए सेक हम लोगों का लिखा है तो यहाँ पर सेक 30 डिग्री का मान दिया है, तो सेक 30 डिग्री का मान क्या होता है दोस्तों, तो सर सेक 30 डिग्री का मान होता है दो बट्टा में क्या होता है दोस्तों, रूट तीन होता है। तो इसका क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे, ठीक है सर, और माइनस का माइनस। इसी प्रकार से यहाँ पर साइन पैंतालीस, तो साइन पैंतालीस का मान क्या होता है दोस्तों, वन बाय हम लोगों का रूट टू का क्या होता है, हम लोगों का स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर स्क्वायर कर दीजिए, तो जैसे ही स्क्वायर करेंगे आपका आंसर निकल जाएगा दोस्तों। देखते चलिए कि कैसे करते जाना है। तो यहाँ पे हो जाएगा चार और गुना क्या हो जाएगा दोस्तों, एक बट्टा में क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। उसी प्रकार से प्लस का प्लस, यहाँ पर दो का स्क्वायर क्या हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा, क्योंकि रूट तीन का स्क्वायर क्या होता है, तीन होता है, और रूट यहाँ तीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन हो जाएगा, और माइनस का माइनस एक बट्टा रूट टू का स्क्वायर कीजिएगा तो एक रूट टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा दोस्तों, टू हो जाएगा। ठीक है सर, इसको सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा दोस्तों। जैसे ही हम लोग भिन्न का जोड़ करेंगे तो आप निसंदेह कर सकते हैं, हम यहाँ पे देखिए करके दिखा रहे हैं, इधर हो जाएगा सर हम लोगों का चार बट्टा क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन हो जाएगा, तो चार बटे तीन और प्लस का प्लस हम लोगों का यहाँ भी हो जाएगा दोस्तों चार बटे तीन हो जाएगा, ठीक है सर, और इधर हो जाएगा हम लोगों का माइनस क्या दोस्तों, एक बट्टा दो हो जाएगा। बस इसको आप भिन्न का जोड़ कर दीजिए दोस्तों, आपका आंसर निकल जाएगा। अब इसमें कुछ भी नहीं रखा है कि हम नहीं कर सकते। ये देखिए अगर आप कहिएगा तो हम इस जगह कर देते हैं दोस्तों, यहाँ पर एलसीएम लेके आपके सामने कर देते हैं ताकि आपको क्या आ जाए दोस्तों, समझ में आ जाए। तो हम जैसे ही एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा, तो एलसीएम जैसे ही लेने बैठेंगे तो एलसीएम क्या आ जाएगा दोस्तों, इसका यहाँ पे ले लेते हैं, थोड़ा सा ऊपर ही लेते हैं, जगह है हम लोगों के सामने। तो क्या हो जाएगा कि तीन दो का एलसीएम क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो यहाँ पे छः लिख दीजिए, तो तीन का में छः दो बार में, यानी चार दूना क्या हो जाएगा दोस्तों, आठ हो जाएगा, अब प्लस का प्लस यहाँ पर हो जाएगा तीन का छः, तो इधर हो जाएगा चार दूना आठ, ठीक है सर, और माइनस तो दो तिया छः, इधर क्या हो जाएगा दोस्तों तीन। तो देखिए आठ आठ सोलह, सोलह में से तीन जैसे ही घटेगा तो सर आठ आठ सोलह, तो सोलह में से तीन घटेगा तो तेरह बट्टा, इस प्रश्न का आंसर क्या आएगा दोस्तों, छः आएगा। तो कहाँ पे तेरह बट्टे छः दिख रहा है, ये देखिए ऑप्शन नंबर सी में, तो ऑप्शन नंबर आपका सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बस यहाँ पर तरीका को समझना था, चाहे सवाल हार्ड रहे या किसी भी तरीके से रहे, आपको तरीका को समझना था। क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर तेरह बटा छः हो जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सारे प्रश्न को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो डालेंगे तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ओके दोस्तों, thank you.